नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका digital seva gujarat चैनल में। आज के इस वीडियो में हम स्पर्श पोर्टल में स्पर्श का User Password kaise banaye और स्पर्श का यूजर ब्लॉक हो गया है तो उसे अनब्लॉक कैसे करें वो देखेंगे। क्वेश्चन, स्पर्श का यूजर नेम कहां से प्राप्त करें? आंसर, स्पर्श का पीपीओ नंबर ही स्पर्श का यूजर नेम है। नोट, स्पर्श पीपीओ नंबर के पीछे शून्य एक लगाने से यूजर नेम हो जाता है। नीचे एक एग्जाम्पल देखें, स्पर्श पीपीओ नंबर के पीछे सिर्फ शून्य एक ही लगाना है। वीडियो में आगे हम लाइव उदाहरण देखेंगे। अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करें और उसमें sparsh dot defence pension dot G O V dot in site को ओपन करें। अब राइट साइड में लॉगिन के बटन पर क्लिक करें। अब यूजर नेम में स्पर्श का पीपीओ नंबर लिखें और उसमें लास्ट में शून्य एक को ऐड करें। अब मोबाइल या ईमेल में आया हुआ पासवर्ड टाइप करें। बाद में नीचे शो पासवर्ड पर क्लिक करें और I am not a robot के चेक बॉक्स में क्लिक करें और लॉगिन के बटन पर क्लिक करें। तीन बार गलत पासवर्ड डालने से यूजर ब्लॉक हो जाएगा, तो उसे अनब्लॉक करने के लिए नीचे अनलॉक अकाउंट पर क्लिक करें, यूजर नेम दर्ज करें और I am not a robot पे क्लिक करें और सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। स्पर्श में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। अब आपके मोबाइल में ओटीपी आया होगा, वो दर्ज करें और प्रोसेस पर क्लिक कर दे। अब ओके पर क्लिक कर दे। अब आप मैसेज देख सकते हैं कि आपका अकाउंट अनब्लॉक हो गया है और ओके पर क्लिक कर दे। आगे के वीडियो में आपने देखा कि तीन बार गलत पासवर्ड टाइप करने से यूजर ब्लॉक हो जाता है, उसे कैसे अनलॉक करते हैं। अब आगे के वीडियो में देखेंगे कि आपके पास गलत पासवर्ड है या आप नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं तो नया पासवर्ड कैसे बनाएं। नया पासवर्ड बनाने के लिए राइट साइड में लॉगिन के बटन पर क्लिक करें। अब नीचे फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक करें, यूजर नेम टाइप करें, I am not a robot check box पे क्लिक करें, सेंड ओटीपी के बटन पर क्लिक करें। स्पर्श पोर्टल में रजिस्टर आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा।
अब मोबाइल में आया हुआ ओटीपी दर्ज करें, प्रोसेस के बटन पर क्लिक करें। आपके मोबाइल में नया पासवर्ड सेंड करने को पूछ रहा है। अब ओके पर क्लिक कर दे। स्क्रीन पे मैसेज दिख रहा है कि आपके रजिस्टर मोबाइल और ईमेल में सेंड कर दिया है। तो स्पर्श के पोर्टल में लॉगिन करें। अब हम फिर से लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे और स्पर्श का यूजर नेम टाइप करेंगे और नीचे मोबाइल में आया हुआ नया पासवर्ड दर्ज करेंगे। पासवर्ड के शब्द मोबाइल में देख के बराबर से लिखना है और नीचे शो पासवर्ड में क्लिक करके चेक कर लेना है। I am not a robot पर क्लिक करके लॉगिन के बटन पर क्लिक करें। अब करंट पासवर्ड में अभी हमने जो पासवर्ड डाला था वो दर्ज करना है और नया पासवर्ड हमें कैसा बनाना है वो साइड में पासवर्ड हिंट में लिखा है। अब हम पासवर्ड हिंट में बताए गए नियम से पासवर्ड यहाँ पर बनाएंगे। आप नीचे ग्रीन लाइन देख सकते हो और नीचे कंफर्म पासवर्ड में अभी ऊपर बनाया हुआ पासवर्ड दर्ज करेंगे और नीचे शो के चेक बॉक्स में क्लिक करके देख सकते हैं कि पासवर्ड क्या बनाया है। आप ऐसे ही अपना पासवर्ड बना सकते हैं। अब आपके सामने मैसेज आया है कि आप अब अपने द्वारा बनाए गए नए पासवर्ड से लॉगिन करें। अब हम फिर से लॉगिन पे क्लिक करेंगे और अपना यूजर लिखेंगे और नीचे अपना नया बनाया हुआ पासवर्ड दर्ज करेंगे और I am not a robot पर क्लिक करके लॉगिन के बटन पर क्लिक कर दे। आप देख सकते हैं आप सक्सेसफुल स्पर्श पोर्टल में लॉगिन हो चुके हैं। अब आप पहली बार स्पर्श पोर्टल में लॉगिन हुए हैं तो एक्नॉलेजमेंट में नेक्स्ट पर क्लिक करके ओटीपी के माध्यम से अपने डिक्लेरेशन की प्रक्रिया पूर्ण कर दे। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।